हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा जो आप अपने मोबाइल में, मोबाइल फ़ोन में पासवर्ड लगाते हो या फिर पिन पासवर्ड पैटर्न कुछ भी लगाते हो आप अपने फ़ोन को सिक्योर रखने के लिए, या या फिर आपका फ़ोन कोई बंदा या फिर कोई आदमी आपके फ़ोन को जो है अनलॉक ना कर पाए, आपकी जो क्रूशियल इन्फॉर्मेशन होती है वो रीड ना कर पाए, कोई डाटा है जो कि वो देख ना पाए, ठीक है। तो आप अपने फ़ोन को सिक्योर रखना चाहते हो, आप अपना फ़ोन पासवर्ड लगाते हो, आप अपने फ़ोन में पासवर्ड लॉक स्क्रीन पासवर्ड लगाते हो ताकि कोई बंदा आपके फ़ोन को अनलॉक ना कर पाए। तो इस वीडियो में लेकिन आपका जो पासवर्ड होता है वो कोई किसी बंदे ने देख लिया आपके आसपास के, तो आपका फ़ोन कभी पाता है तो अनलॉक कर सकता है, ठीक है, वो टेंशन होती है। तो आपको बार-बार जो पासवर्ड लगाया होता है मोबाइल फ़ोन में वो चेंज करना पड़ता है बार-बार। तो इस वीडियो में ये दिक्कत नहीं होने वाली है। इस वीडियो में बताऊंगा कि एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जिससे कि आपका पासवर्ड ऑटोमेटिकली चेंज होता रहेगा और सिर्फ आप ही को पता चलेगा। और वो एप्लीकेशन का जो इंटरफेस होता है, वो आइकन होता है, वो भी आप किसी भी आइकन में शिफ्ट करा सकते हो, चेंज करा सकते हो, या फिर उस आइकन को हाइड भी कर सकते हो। तो सो जो आपका फ़ोन कोई ओपन कर भी लेता है या फिर आप ओपन करके दे देते हो किसी को भूल चूक में, तो आपका फ़ोन जो वो चेक करेगा कोई एप्लीकेशन तो नहीं है, क्योंकि मैं तो खोल नहीं पा रहा हूँ, इस फ़ोन को अनलॉक नहीं कर पा रहा, पा, पा रहा हूँ, तो वो चेक करेगा, तो वो भी उसका जो आइडिया है वो भी नाकाम हो जाएगा, क्योंकि आपने तो उस एप्लीकेशन को हाइड कर रखा होगा। तो इस वीडियो पे बने रहिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम राहुल शर्मा और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ये भी ऐसे ही वीडियोज़ अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करते रहता हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाना है या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो, वहाँ पे लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके प्ले स्टोर पे जा सकते हो और उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। उस एप्लीकेशन का नाम है time password, screen lock time password search कर सकते हो इस प्ले स्टोर पे जाके, वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद उसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपल सा उसको ओपन करना है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मोबाइल स्क्रीन पे जो इतनी सारी एप्लीकेशन दिख रही होंगी, ठीक है, टोटल सेवन एप्लीकेशन है। यहाँ पे आप, आप बता सकते हो, आप गेस कर सकते हो कि इसमें से कौन सा एप्लीकेशन जो है स्क्रीन लॉक वाला एप्लीकेशन है, time password screen lock वाला एप्लीकेशन है। कमेंट करके बताना मेरे को कि कौन सा इसमें से आपको लग रहा है कि स्क्रीन लॉक पासवर्ड वाला एप्लीकेशन है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, सिंपल सा क्लिक करते हैं उस एप्लीकेशन के, यहाँ पे देख सकते हैं वेदर वाला एप्लीकेशन है यहाँ पे, ठीक, वेदर वाला एप्लीकेशन है। इसका आइकन जो है मैंने चेंज कर दिया है, ठीक है। तो इस पर सिंपल सा क्लिक करेंगे ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आप उस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लॉक लगाया हुआ है इस एप्लीकेशन पर भी। यहाँ पे देख सकते हैं नीचे यहाँ पे चमक रहा है एनिमेशन से राहुल शर्मा, इसे भी एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे मेरा नाम लिखा आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं जीरो वन जीरो वन, यही आपका पासवर्ड है। यहाँ पे टाइम हो रहा है जीरो वन जीरो वन, मतलब मतलब एक बजकर दो मिनट, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो वन ज़ीरो टू आपका पासवर्ड है इस टाइम का। तो आपको सिंपल से स्लाइड करना है, यहाँ पे zero one zero two enter कर देना। उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है ओपन हो जाएगा। आप जब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपका, आपको, आपसे पासवर्ड नहीं पूछेगा क्योंकि आपने इस एप्लीकेशन का ऑन नहीं किया होगा, ये इनेबल लॉक का जो है वो ऑन नहीं किया होगा। तो मैंने पहले से ही सेट, सेटअप किया है, इसीलिए वो आया था, मेरा पासवर्ड मांग रहा था, ठीक है। तो मैंने पासवर्ड बता दिया, एंटर कर दिया, ये एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। फ़ोन भी ऐसे ही ओपन होगा। आप जिस टाइम, जो टाइम आपके मोबाइल में हो रहा होगा वही आपका अगला पासवर्ड है, ठीक है। तो आप सिंपल से यहाँ से देखें, यहाँ पे हो रहा है वन ज़ीरो टू यानी ज़ीरो वन ज़ीरो टू, तो आपका अगला पासवर्ड ज़ीरो वन ज़ीरो टू है, ठीक है। यहाँ पे सिंपल से आपको इनेबल लॉक पे ऑन कर देना, उसके बाद आपका सेटअप कंप्लीट। आपके मोबाइल स्क्रीन, मोबाइल पे time password lock लग चुका है, अप्लाई हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको सिंपल से नीचे आना है, यहाँ पे फेक आइकन पे क्लिक कर देना है। इससे क्या होता है, आपको कई सारे आइकन्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने वेदर का एप्लीकेशन जो आइकन लगाया हुआ है, यहाँ पे म्यूजिक का लगा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद बैक जाते हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे अब म्यूजिक का लोगो आइकन आ चुका है, ठीक है। लेकिन ये लॉक स्क्रीन वाला एप्लीकेशन है, ठीक है। तो आपका जो मोबाइल इस सामने रहेगा, लेकिन वो बंदा आपके एप्लीकेशन को पहचान नहीं पाएगा और आपका जो पासवर्ड है वो हमेशा चेंज होता रहेगा, तो कोई भी पहचान नहीं पाएगा। और कोई भी बंदा आपका पासवर्ड एक बार देख भी लेता है तो वो अनलॉक करने की कोशिश करेगा पाँच दस मिनट के बाद, तो वो तो पासवर्ड ऑलरेडी चेंज हो चुका होगा। तो इस सिचुएशन में आपका पासवर्ड जो है वो सेव रहेगा, सिक्योर रहेगा। आपका फ़ोन कोई भी इंफॉर्मेशन कोई भी बंदा देख नहीं पाएगा सिवाय आपके। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में बताना, और प्लीज़ भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना, इस क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोज़ अपलोड करते रहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। तो मिलेंगे अगले वीडियो में।